डियर स्टूडेंट्स, मैं Saurabh Gupta आज आपके लिए लेकर के आया हूं एक वीडियो जो कि air force को अगर लेकर के चलें तो air force के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में मैं आपको Conversion बताने वाला हूं, जो कि NounToadj कैसे हम कन्वर्ट करते हैं इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। डजंट मैटर कि आपको Noun आता है या adjective नहीं आता, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपको ये 10 मिनट की वीडियो देखनी है और इससे आपको समझना है कि क्या स्ट्रेटजी, क्या प्लान्स होने चाहिए हमारे, जिसको लेकर के हम इस वीडियो को सॉल्व करेंगे और आपके कॉन्सेप्ट को भी पूरी तरह से क्लियर करेंगे। और इसके बाद में पीडीएफ इसमें मैंने अटैच की हुई है, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने पीडीएफ का लिंक दिया हुआ है। इस पीडीएफ को आप जरूर डाउनलोड करें ताकि जो भी इसमें वर्ड्स मैंने आपको दिए हुए हैं इन वर्ड्स को आप पूरी तरह से क्लियर करें और एग्जाम से पहले इन वर्ड्स को जरूर एक बार देखकर जाएं। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's start. Formation of NounToadj के बारे में आपसे पूछा गया, तो देखिए Conversion के क्वेश्चन हर एग्जाम पे आते हैं। चलिए सॉल्व करते हैं इसको। तो देखिए सबसे पहले आपको जो है Noun adjective में आपको Noun adjective आता हो या ना आता हो डजेंट मैटर, बट आपको कुछ चीज़ें आनी चाहिए जिससे हमारा नंबर जो है वो बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, कभी गलत नहीं होगा आपका क्वेश्चन। तो देखिए Noun में है सबसे पहले कुछ की पॉइंट्स होते हैं, कुछ कीवर्ड होते हैं जो कि आपको पता होने चाहिए। वो कीवर्ड कौन से हैं वो आपको दिखाते हैं हम। तो देखिए सबसे पहले ए एल लिखा हुआ है। ए एल होता है, जैसे हमने बोल दिया arrival, A double R I V L. तो देखिए यहाँ पे सफिक्स में हमारा ए एल लगा हुआ है। तो देखिए ये हमारे जो वर्ड हैं वो सफिक्स में लगेंगे, ठीक है। तो सफिक्स जो होता है वो किसी भी वर्ड के लास्ट में लगता है। जैसे हम लॉजी को बोलते हैं तो लॉजी भी क्या है, वर्ड के लास्ट में लगा हुआ है, है ना। तो यहाँ पे आपका अराइवल हो जाएगा। अराइवल से रिलेटेड अगर हम और वर्ड बोलें तो यहाँ पे डिसअप्रूवल बोल सकते हैं, ठीक है, डिसअप्रूवल, डिसअप्रूवल हो सकता है, ठीक है, या अप्रूवल बोल सकते हैं। तो ये हमारे क्या है, Noun है। इसी तरह से A N C E, E N C E, A T I O N, T I O N या S I O N, M E N T, U R E, A G E, I N G E R Y, ये सारे वर्ड जो है हमारे की पॉइंट होते हैं, सफिक्स को बताते हैं जो कि Noun को बताते हैं, ठीक है। और इससे रिलेटेड और कुछ वर्ड ऐड करना चाहें तो हुड होता है, हुड भी आपका जो है Noun बता देता है। नेस जो होता है ये भी आपको Noun बता देता है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे वर्ड मिलेंगे आपको। इसके बाद में नेक्स्ट आते हैं adjective में। तो adjective में भी देखिए ए एल लिखा हुआ है, अब तो हो गया कंफ्यूजन, ठीक है। लेकिन देखिए ए एल में क्या होता है, जैसे हमने बोल दिया मैथमेटिकल, ठीक है, अगर हमने बोल दिया मैथमेटिकल तो ये आपका क्या है, adjective है। या फिर हमने बोल दिया functional, F U N C T I O N A L, अगर हमने बोल दिया फंक्शनल तो ये भी क्या है, adjective है। इसी तरह से full, A R E N A B L E, sum, ठीक है, या फिर आपका I B L E, I C, I C L, I S H, O U S, I O U S, I V E और वाई, ये वर्ड जब मिल जाते हैं तो ये कहीं ना कहीं एक adjective को बताते हैं। अगर इतनी इन्फॉर्मेशन आपको है तो बड़े ही आसानी से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर ले जाएंगे। यहाँ पे मैंने ऑप्शन नहीं दिए हैं लेकिन फिर भी आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। देखिए आपका इन्वायरमेंट दिया है, इन्वायरमेंट से आपका जो वर्ड बनता है that is environmental, V I R O N M E N T A L, ठीक है। तो इन्वायरमेंटल वर्ड बनेगा, तो बिल्कुल आ गया होगा समझ में। इसके बाद में नेक्स्ट आपका डॉगमा दिया है, डॉगमा से वर्ड बना डॉगमेटिक, ठीक है, डॉगमेटिक हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट आपका डेक्स्ट्री दिया है, डेक्स्टरी आपका जो वर्ड डेक्स्टेरिटी जो दिया गया है इससे बन गया डेक्स्टरस, ठीक है, तो D E X T E R O U S, ठीक है, तो डेक्स्टरस हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट वर्ड आपका दिया है डेलिबरेशन, डेलिबरेशन से वर्ड आपका बना डेलिबरेट, ठीक है, हम बोल सकते हैं डेलिबरेट, क्लियर है। इसके बाद में नेक्स्ट आते हैं डिसीजन दिया है, डिसीजन से वर्ड बना decisive, D E C I S I V E, we can say that decisive. इसके बाद में नेक्स्ट आपका दिया गया है करेक्शन, ठीक है, करेक्शन से पहले डेकोरेशन दिया गया है, डेकोरेशन से वर्ड बना डेकोरेटिव, ठीक है, we can say that decorative. इसके बाद में नेक्स्ट आपका करेक्शन दिया है, करेक्शन से वर्ड क्या बना, करेक्शन से वर्ड बना करेक्ट, तो we can say that correct. इसके बाद में करप्शन दिया है, करप्शन से वर्ड बना करप्टिबल, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा C O double R U P T I B L E, corruptible हो जाएगा। ओके, तो ये स्लाइड समझ में आ गई होगी। इसके बाद में नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में कुछ वर्ड दिए गए हैं, क्रॉनिकल दिया गया है, क्रॉनिकल जो वर्ड है इससे बना हमारा क्रोनोलॉजिकल, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा C H R O N O logical, ठीक है, क्रोनोलॉजिकल हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट है चीयर, चीयर से वर्ड क्या बना, चीयर से वर्ड बना चीयरफुल, ये आपको बिल्कुल आता होगा। तो देखिए फुल लगा है जिससे ये पता चला कि दिया गया वर्ड हमारा एडजेक्टिव है। सेंटर से वन बना सेंट्रल, तो देखिए यहाँ पे ए एल लगा हुआ है, ये क्या है, एडजेक्टिव है, सेंट्रल। इसके बाद में ब्राइब दिया गया है, ब्राइब में आपका जो है ब्राइबेबल होता है, तो यहाँ पे हो जाएगा B R I B A B L E, ठीक है, ब्राइबेबल। इसके बाद में नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं, बॉय दिया है, बॉय से वर्ड बना boyish, B O Y I S H, clear है। तो I hope ये सारे वर्ड आपको बिल्कुल समझ में आ रहे होंगे। इसके बाद में नेक्स्ट आपका दिया गया है बॉदर, बॉदर से आपका जो वर्ड है तो सबसे पहले बॉदर तो आएगा, लेकिन इसके बाद में सम आ जाता है, तो बॉदर सम। इसके बाद में बेनिफिट दिया गया है, बेनिफिट से वर्ड बना आपका बेनिफिशियल, ठीक है, F I C I A L, beneficial word आ जाएगा। क्लियर है, ये भी स्लाइड आपको क्लियर है। आगे नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। नेक्स्ट आपका वर्ड दिया गया है इकोनॉमी, इकोनॉमी से वर्ड आपको आया इकोनॉमिक, ठीक है, हम बोल सकते हैं इकोनॉमिक या फिर बोल सकते हैं इकोनॉमिकल, ठीक है, इकोनॉमिकल, ये दोनों वर्ड इसके आ जाएंगे। इसके बाद में नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट आपका वर्ड एक्सीडेंट दिया है, एक्सीडेंट से वर्ड बना एक्सीडेंटल, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो वर्ड आ जाएगा वो आ जाएगा एक्सीडेंटल।
इसके बाद में नेक्स्ट आपका वर्ड दिया गया है एक्सीडेंटल के बाद में नेक्स्ट है एंजाइटी। एंजाइटी एक बीमारी होती है जिसमें लोगों को बेचैनी होती है, पर्सन बहुत ही ज़्यादा चिंतित रहता है, वरीड रहता है। तो यहाँ पे हमारा जो वर्ड आ जाएगा anxious, A N X I O U S, so we can say that anxious. इसके बाद में नेक्स्ट वर्ड आपका दिया है एंसेस्टर। एंसेस्टर से वर्ड बना ancestral, A N C E S T R A L, so we can say that ancestral, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट आपका सेंसेस दिया है, सेंसेस से वर्ड बना sensible, so we can say that sensible, sensible हो जाएगा। और we can say that sensitive, so we can say that sensitive also. इसके बाद में आते हैं नेक्स्ट में, नेक्स्ट में आपका जो है वॉइस दिया है, वॉइस से वर्ड बना vocal, so we can say that vocal also. इसके बाद में नेक्स्ट है सीरीज, सीरीज से वर्ड बना serial, so we can say that serial, S E R I A L, ठीक है, so we can say that serial. आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट स्लाइड पे आपके जो वर्ड दिए हैं क्रिटिक दिया है, क्रिटिक से वर्ड क्या बना, तो आपको बिल्कुल दिमाग में आ रहा होगा that is critical, तो यहाँ पे क्रिटिकल हो जाएगा। और देखिए ए एल लगा है जिससे ये पता चला दिया गया वर्ड हमारा एडजेक्टिव है। नेक्स्ट आपका क्राइम दिया है, क्राइम से वर्ड क्या बना, बिल्कुल क्राइम से वर्ड क्या बना, क्रिमिनल बना, ठीक है। इसमें भी ए एल लगा है जिससे ये पता चला एडजेक्टिव है। इसके बाद में एसेंस है, एसेंस से क्या बना, एसेंशियल बना, E double E S T I A L, ठीक है, E double S E N T I A L, ठीक है। एसेंशियल में देखिए ए एल लगा हुआ है, यहाँ पर भी एडजेक्टिव हमारा दिया गया है। इसके बाद में नेक्स्ट आपका एविडेंस है, एविडेंस से वर्ड क्या बना, इससे वर्ड बना evident, so we can say that evident. इसके बाद में नेक्स्ट आपका दिया है एक्सेस, एक्सेस से वर्ड बना excessive, E X C E double S I V E, we can say that excessive. इसके बाद में नेक्स्ट आपका दिया है एक्सीलेंस, एक्सीलेंस से वर्ड बना excellent, E X C E double L E N T, we can say that excellent, clear. इसके बाद में नेक्स्ट आपका एक्सक्यूज दिया है, एक्सक्यूज से वर्ड बना excusable, E X C U S A B L E, that is excusable, clear है। तो होप ये सारे वर्ड क्लियर हो गए। इसके बाद में हमने एक टेबल बना रखी है जिसमें मैंने वर्ब, Noun और एडजेक्टिव और एडवर्ब ये सारे वर्ड डिस्कस किए हैं, ठीक है। तो उनको देख लेते हैं, उनको समझ लेते हैं। तो देखिए सबसे पहला वर्ड हमारा एक्सेप्ट दिया गया है। एक्सेप्ट से हमारा जो वर्ड बना वो क्या बना, Noun हमारा जो बना, तो एक्सेप्ट से वर्ड आया एक्सेप्टेंस, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सेप्टेंस आ जाएगा। इसका एडजेक्टिव जो होता है एक्सेप्टेबल होता है, ए बी एल ई लग जाता है, ठीक है। इसके बाद में एर्काइव दी, अचीव दिया है, अचीव से बना अचीवमेंट, तो देखिए मेंट लगा है, मेंट का मतलब ये हमारा क्या है, Noun है, तो यहाँ पे अचीवेबल हो जाएगा। और एबल मैंने आपको बताया था एक रूट वर्ड होता है जिससे ये पता चल जाता है कि ये दिया गया वर्ड हमारा क्या है, आपका एडजेक्टिव दिया गया है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट है एक्ट, एक्ट से बना एक्शन, एक्शन से आपका जो Noun है आई ओ एन लगा हुआ है और इसके बाद में आई वी ई लग जाएगा तो हमारा एडजेक्टिव बन जाएगा, तो that is active.
इसके बाद फोर्थ नंबर में एक्ट दिया है, एक्ट से बना एक्टिविटी, एक्टिविटी आपका Noun है और एडजेक्टिव बनाएंगे तो एक्टिव हो जाएगा, वी ई लग जाएगा। इसके बाद में फिफ्थ नंबर पे दिया गया है दैट इज एक्ट, एक्ट से बना एक्टिवनेस। तो देखिए नेस लगा है, मैंने आपको रूट वर्ड बताया था, सफिक्स बताया, नेस लगा है तो Noun है, और यहाँ पे आई वी ई लग गया तो एडजेक्टिव, तो यहाँ पर भी एक्टिव। और एक्टिवली देखिए, एक्टिवली जो होता है वो आपका एडवर्ब हो जाता है, और ज़्यादातर आप देखते हैं कि एल वाई लगाने से हमारा एडवर्ब बन जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट आपका सिक्स नंबर ऐड है, ऐड से बना एडिशन। तो यहाँ पे देखिए आई ओ एन लगा है जो कि बता रहा है एक Noun है, और यहाँ पे ए एल लगा है एडिशनल जो कि बता रहा है कि एक एडजेक्टिव है। एडजस्ट दिया है, एडजस्टमेंट, मेंट लगा है, Noun है, एडजस्टेबल ये आपका एडजेक्टिव है। एडमायर, एडमायर से एडमायरेशन, आई ओ एन लगा है जो कि एक Noun है, एडमायरेबल जो कि एक एडजेक्टिव है। इसके बाद में एडवाइस, देखिए थोड़ा सा एडवाइस में कंफ्यूजन होता है, कहीं पे हम देखते हैं A D V I C E और कहीं पर देखते हैं A D V I S E. तो देखिए A D V I C E जो होता है ये Noun होता है, और ये जो A D V I S E जो होता है ये आपका वर्ब होता है। तो यहाँ पे कंफ्यूजन की कोई बात नहीं है। इसके बाद में देखिए हमारा जो एडवाइस का जो Noun होगा वो आपका सी ई वाला होगा और एस ए बी एल ई ये आपका एडजेक्टिव हो जाएगा। इसके बाद में टेंथ नंबर पे देखिए अमास दिया है, अमास का हो जाएगा मास, और मास से फिर एडजेक्टिव मैसिव हो जाएगा, आई वी ई लग जाएगा, और मैसिवली अगर हो गया तो ये एडवर्ब हो गया। क्लियर है? तो आई होप ये सारे वर्ड आपको समझ में। इस तरह से मैंने कई वर्ड ऑलमोस्ट मुझे लग रहा है 127, ठीक है, 127 वर्ड की मैंने ये टेबल बना रखी है। इस टेबल को आपको बिल्कुल डाउनलोड कर लेना है, मैंने पूरी पीडीएफ इसकी दी हुई है, इससे बाहर से क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा। तो बिल्कुल आप एग्जाम से पहले इस पीडीएफ को पढ़ के जाइए और इसी से क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। क्लियर है?
डियर स्टूडेंट्स, आई होप ये आपको वीडियो पूरी तरह से समझ में आया होगा। और बिल्कुल कोई ऐसा एग्जाम नहीं है जिसमें हमारा ये Conversion ना आता हो, तो बिल्कुल आपको ये क्लियर होना चाहिए। और आगे आप कौन सा चैप्टर पढ़ना चाहते हैं, कौन सा चैप्टर आपको वीक है, उसको आप कमेंट में करके बताएं और हम उसको वीडियो को लेकर के आएंगे आपके लिए। तो आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में कुछ और नए कंटेंट के साथ में हाजिर होते हैं। जय हिंद।